तो गाइस आज जब मैं अपनी नई वीडियो के लिए नया प्रोजेक्ट बना रहा था तभी एकदम से ये सोल्डिंग आयरन खराब हो गया और ये आयरन अब बिल्कुल भी गरम नहीं हो रहा है और इसका जो सोल्डर वायर होता है वो भी अच्छे से मेल्ट नहीं हो रहा है और इसको मैंने ठीक करने के भी बहुत कोशिष करी थी लेकिन ये फिर भी ठीक नहीं हुआ तो फिर मैंने इसका प्लक निकाल दिया और फिर से एक दो घंटे बार ट्राय करा तो ये फिर भी गरम नी हो रहा था और मेरेको वीडियो के लिए एक नया प्रोजेक्ट बना नह था तो मैं online search करने लगए एक नया soldering iron और amazon लिप कार्ट पर एक अच्छी क्वालिटी का soldering iron बहुत जादा महेंगा मिल रहा था तो फिर मैं Google पर ही search करने लगए एक अच्छी क्वालिटी का soldering iron और Google पर भी Amazon flip card वाले ही soldering iron मिल रहे थे और मेरे को offline भी बहुत जादा मेंगा मिल रहा था तो मैंने ऑनलाइन कर दिया और फिर क्या यह आगे मेरे पास एक दो दिन में और गाइस आप यह सोच रहे होगे कि यह सोल्डिंग एरन मैंने कहां से और किया तो यह मैं बताऊंगो वीडियो के एंड में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना यह आइरन अल्टियम ब्रेंड का है शायद आपने इस ब्रेंड का नाम सुना भी होगा और आपने नहीं सुना है तो आप गूगल पर जाकर सर्च भी कर सकते हैं अल्टियम का 60 वाट सोल्डिंग आइरन और यह आपको एमिजोन और फ्लिपकार्ट पर महेंगा मिलेगा मैं इसको ओफलाइन मार्केट में भी पूछने किया था तो उधर भी बहुत जादा महेंगा मिल रहा था और यह आइरन एडजेस्टेवल है तो इसको आप अपने यूस के हिसाब से एडजेस्ट करके चला सकते हो और मुझे इस आइरन के साथ एक्स्ट्रा बिट भी मिली है औ और जो मैं पहले प्रोजेक्ट बनाता था उनमें मैं इन वाले आरन का यूज करता था और इनमें से यह जो ब्लैक वाला आरन है यह मैंने घर पर ही बनाया अगर आपको भी यह बनाना है तो इसकी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाईगी और अब यह दोनों ही आरन देख लेते हैं इसके साथ जो पीवीजी पाइप करने वाली बित आयीए उस वाली बित को लगा के इससे पीवीजी पाइप कट करके देखते हैं तो गाईज इसका टेंपरेचर यहां से कम और जादा हो जाता है अगर आप हेवी उस कर रहे हो तो इसका टेंपरेचर जादा भी कर सकते हो और छोटे मोटे प्रोजेक्ट के लिए इसका टेंपरेचर कम करके भी चला सकते हो तो इस वाले पीवीजी पाइप को हम इस वाले आ और जो परानी वाली बिट थी उससे आप PVC पाइप को कट कर सकते थे लेकिन ये वाली बिट से आप PVC पाइप में होल भी कर सकते हो So guys इसको PVC पाइप पे तो टेस्ट करी लिया है तो चलो अब इसको सोल्डिंग करके भी टेस्ट कर लेते हैं So guys अब मैं बताने वाला हूँ ये सोल्डिंग एरन मैंने कहां से खरीदा है तो ये मैंने खरीदा है A.R.E. मार्केट से और ये वेबसाइट आपको Google पर सर्च करने पर एजिल मिल जाएगी और इसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में भी दे दूँगा आपको ये सोल्डिंग एरन कैसा लगा अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए कर दो चैनल पर चाइक कर दो चैनल और चाइक कर दो बाए